जब WTC में सिर्फ सात दिन का समय रह गया है, आज से सिर्फ सात दिन बाद वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल खेला जाएगा, तभी रेस बढ़ चुकी है प्रेडिक्टेड 11 की और प्रेडिक्शन 11 की बहुत ज्यादा रेस बढ़ रही है। इस रेस में दो दिग्गज लीड करते हुए दिख रहे हैं, रिकी पॉन्टिंग और ravi shastri. जहां ravi shastri एक ही टीम बना के अपने रुके हुए थे इंडिया 11 की, वहीं पर रिकी पॉन्टिंग ने अपनी ऑस्ट्रेलिया 11 और combined 11 भी जारी कर दी थी। लेकिन इस पे ravi shastri ने सोचा ऐसे कैसे, मैं कैसे पीछे रह जाऊं, तो उसी पे ravi shastri ने भी अपनी combined 11 जारी कर दी है। लेकिन सोचने वाली बात यह है, गौर करने वाली बात यह है कि क्या इन दोनों ने ये 11 साथ बैठ के बनाई है, वो भी ravi shastri की टाइमिंग पे या ravi shastri के घर पे। समझ ही गए होंगे आप मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। आप ऐसा सोच रहे हो क्यों? चलिए आपको पहले टीम बताते हैं, आप फिर खुद जान जाएंगे। इस टीम में टॉप ऑर्डर में है रोहित शर्मा, उस्मान ख्वाजा। रोहित शर्मा इनकी कप्तानी करते हुए नजर आएंगे। तीन नंबर पे है मार्नस लबुशेन। मिडिल ऑर्डर संभालेंगे विराट कोहली और स्टीव स्मिथ। कीपिंग करते हुए हमें एलेक्स कैरी नजर आएंगे। एकमात्र ऑलराउंडर है टीम में वो है रविंद्र जडेजा और स्पिनर्स इस टीम में दो हैं, रविंद्र जडेजा और नेथन लायन। तीन पेस बॉलर्स खिलाए हैं टीम में, पैट कमिंस, मिचेल स्टार्क और मोहम्मद शमी। अगर आप इस टीम को देखें और रिकी पॉन्टिंग की टीम को देखें, जिसके बारे में भी एक यूट्यूब वीडियो जारी हो चुका है, अगर आपने नहीं देखा है तो उसे भी जाके जरूर देखें। दोनों 11 सेम टू सेम है, एक भी प्लेयर ऊपर नीचे नहीं हुआ है। लेकिन चलो रिकी पॉन्टिंग का समझ में आता है, वो एक ऑस्ट्रेलियन है, अपनी टीम को थोड़ा ज्यादा फेवर कर रहे होंगे। लेकिन ravi shastri जी, आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? आपको क्या अपने प्लेयर्स पे भरोसा नहीं है? थोड़ा सा डाउट है आपको भारतीय प्लेयर पे, और जबकि आप कोच रह चुके हैं इंडियन cricket टीम का, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में फाइनल में भी आपने कोचिंग कर रखी है, वहां पर आपने वर्ल्ड कप्स में भी बहुत ज्यादा कोचिंग की है इंडिया टीम की, तब भी अगर आपको संशय है इंडिया टीम पे, संशय का मतलब हम क्या समझे? ravi shastri जब सिर्फ चार प्लेयर्स खिला रहे हैं इंडिया के और सात प्लेयर्स ऑस्ट्रेलिया के खिला रहे हैं, तो कहीं ना कहीं क्या ये अंदेशा नहीं है कि इंडिया टीम थोड़ी सी कमजोर दिखाई जा रही है इन दिग्गजों के द्वारा ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ? आपकी क्या राय है इन दोनों प्लेइंग इलेवेंस में और इन दोनों combined इलेवेंस में ravi shastri और रिकी पॉन्टिंग की, हमें कमेंट्स में बताएं। और आपके हिसाब से और कौन शामिल हो सकता है इन टीम्स में, उनके भी नाम हमें बताएं। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए Toofan Sports, खेलो तूफान से।